हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप अच्छे से होंगे। दोस्तों मैं हूं धर्मेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Dktechno52 में आपका सादर अभिनंदन और कोटि कोटि अभिनंदन है। दोस्तों आज मैं कंटेंट लेकर के आया हूं कि Pradhan Mantri Awas Yojana में एज आप एलिजिबल हैं, पात्र हैं दोस्तों, और आपके पास पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट्स है और अभी तक अभी आप Pradhan Mantri Awas Yojana का लाभ नहीं ले पाए हैं, वहीं झुग्गी झोपड़ी और चूते हुए कच्चे मकान में रहते हैं दोस्तों, तो आपको ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है, क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है दोस्तों, और ग्रामीण का क्या सिस्टम है और शहरी का क्या सिस्टम है, मैं खुद फॉर्म आपको भर के दिखाऊंगा। आपको करना क्या है दोस्तों, video को पूरा वॉच करना है, एक भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है, नहीं तो पूरा का पूरा सिस्टम आप समझ नहीं पाएंगे और रुक जाएंगे, आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो आप अपने खुद के मोबाइल या लैपटॉप कंप्यूटर पीसी से किस तरह से Pradhan Mantri Awas Yojana का फॉर्म भर के और पैसे को ले सकते हैं और आप अपना घर बनवा सकते हैं दोस्तों। तो video को स्किप नहीं करेंगे, चलिए हम फटाफट video को शुरू करते हैं, ले चलते हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर।
हम आपको लैपटॉप, पीसी, कंप्यूटर या मोबाइल कुछ भी खोल लेना है, सब में एक ही प्रोसेस है। आपको यहाँ क्रोम को खोल लेना है और यहाँ आपको टाइप कर देना है PMAYU। यहाँ देख सकते हैं Pradhan Mantri Awas Yojana, इस पर आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा और इस पर आपको क्लिक करना है PMAYU, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ आपको पॉपअप को हटा देना है क्रॉस पे कट करके। देन आपको यहाँ apply for PMAYU 2.0 पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। अब आपको यहाँ क्या करना है, apply for PMAYU 2.0 इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों इसको आपको पूरा पढ़ लेना है कि किसमें क्या BLC को कितना मिलेगा। यहाँ देखिए लिखा हुआ है, सारा कुछ आप इसको पढ़ लेंगे दोस्तों। और इसके बाद यहाँ आपको चेक टू प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, अब यहाँ आपको मैं बता देता हूँ कि इसको आपको आवश्यक दस्तावेज आपका लगने वाला है। आवेदक का आधार विवरण, आधार संख्या, आधार के अनुसार जन्मतिथि, परिवार के सदस्यों का आधार विवरण और जन्मतिथि, आवेदक की सक्रिय बैंक खाता, बैंक का नाम, IFSC code और जो आधार से जुड़ा हो आय प्रमाण पत्र मतलब इनकम सर्टिफिकेट चाहिए, जाति प्रमाण पत्र या SC ST जो भी हैं OBC मामले में। और इसके बाद दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं भूमि दस्तावेज मतलब BLC घटक के मामले में आपका ये खतौनी भी लगेगा। देन आपको यहाँ प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे दोस्तों हाउस होल्ड इनको एनुअल इनकम आपको यहाँ लिखना है। तो एनुअल इनकम आपको मतलब एक लाख से कम ही लिखना है दोस्तों।
और आप समझ सकते हैं कि एक लाख से ज़्यादा लिख देंगे दोस्तों तो आपको मुश्किल हो सकता है और शायद आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में ना आए। इसके बाद सेलेक्ट मिशन कंपोनेंट, यहाँ, यहाँ बैचलर लीड यहाँ कुछ होता है दोस्तों, इस पर आपको बी एल सी पर क्लिक कर लेना है। और देन आपको यहाँ do you पक्का हाउस एनी, यदि आपका भारत में कहीं पक्का मकान है तो यस करें, अन्यथा नो पर क्लिक कर दें। और इसके बाद यहाँ benefit under housing of सच में आप criteria state government in past twenty year, मतलब कि आपको 20 साल में भारत से कोई योजना का लाभ मिला है, इसका मतलब कि ये जो Pm aawas yojana है तो यदि मिला है तो ठीक है, नहीं है तो यहाँ आपको नो पर क्लिक कर देना है। देन आपको एलिजिबिलिटी चेक पर क्लिक करना है। जैसे आप एलिजिबिलिटी चेक पर क्लिक करेंगे दोस्तों आप एलिजिबल हैं। यहाँ आप देख सकते हैं। अब आपको यहाँ आधार नंबर डालना है दोस्तों और इसके बाद प्लीज़ इंटर नेम जो आधार में नेम हो, ठीक है दोस्तों। यहाँ आधार नंबर डाल के और इंटर नेम आपको चेक पर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ एक चेक बॉक्स है, इसको आपको चेक कर देना है। चेक करने के बाद यहाँ गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो चलिए हम फटाफट इसमें आधार डाल लेते हैं दोस्तों। सकते हैं दोस्तों कि मैंने आधार नंबर डाल दिया है, देन नेम भी डाल दिया है, देन गेट ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपके जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओटीपी जाएगा दोस्तों। अब ओटीपी हम यहाँ मेंशन कर लेते हैं दोस्तों। मैंने यहाँ ओटीपी डाल दिया है दोस्तों, आप देख सकते हैं। देन आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो है कि पैन कार्ड संख्या यहाँ पर आपको डाल देना है और इसके बाद जन्म तिथि जो आपके आधार कार्ड में है इस पे आप सेलेक्ट करके डाल लेना है। फिर इसके बाद लिंग सेक्स आपको सेलेक्ट करना है, महिला पुरुष अन्य ट्रांसजेंडर, ठीक है दोस्तों। और इसके बाद यहाँ वैवाहिक स्थिति, आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आप यहाँ से अपना अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं आधार के अनुसार पिता का नाम, यहाँ सुश्री है या श्री हैं, स्वर्गीय हैं, नॉट अप्लीकेबल हैं, इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे, उनका नाम इसमें लिखेंगे। और इसके बाद पिता का आधार संख्या इसमें डालेंगे। इसके बाद एक चीज़ आप ध्यान रखेंगे, जो जहाँ जहाँ लाल रंग का स्टार मार्किंग है दोस्तों उसको आपको जरूर ही भरना है। अब यहाँ आधार के अनुसार माता का नाम यहाँ सुश्री पहले आप सेलेक्ट कर लेंगे, देन उनका नाम लिखेंगे। इसके बाद माता का आधार संख्या इसमें लिखेंगे, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ आपको क्या करना है, रोजगार की स्थिति उनका इस पर आपको क्लिक करना है। सेल्फ एम्प्लॉय है या आ, क्या रेगुलर वे है, लेबर हैं, तो आप यहाँ से कुछ भी यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। आवेदक का व्यवसाय, ऑक्यूपेशन, वह क्या करते हैं दोस्तों, इसमें सारा चीज़ है, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। शैक्षणिक योग्यता, वह कितना पढ़े लिखे हैं, यहाँ से आप देख लेंगे। इसके बाद पारिवारिक श्रेणी, तो यहाँ ई डब्ल्यू एस पर आपको क्लिक करना है।
इसके बाद क्या परिवार के पास भारत में कहीं भी पक्का मकान है? यदि है तो हाँ और नहीं तो नो पर आपको क्लिक करना है। औसत वार्षिक आय रुपए में, यहाँ आपने जो पहले लिखा है वह आ जाएगा। इसके बाद आय प्रमाण पत्र अपलोड करें। जो आपका इनकम सर्टिफिकेट है दोस्तों, यहाँ पर आप अपलोड पर क्लिक से आपको अपलोड कर लेना है। ठीक है दोस्तों, अब आपको क्या करना है, धर्म आपको सेलेक्ट करना है। हिंदू है, मुस्लिम है, सिख, ईसाई, क्रिश्चियन जो भी है, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद स्वनिधि भवन और निर्माण श्रमिक आंगनवाड़ी कार्यकर्ता पीएम विश्वकर्मा के तहत कारीगर सफ़ाई कर्मी झुग्गी चाल निवासी के लाभार्थी में से हैं तो यस करें और नहीं तो नो पर आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद वर्ग, आपकी कैटेगरी क्या है, S C S T O B C जो है इसको आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ आता है कि आप वैधानिक शहर यूएलबी के के बाहर रहते हैं, लेकिन औद्योगिक विकास प्राधिकरण विशेष क्षेत्र विकास या राज्य कानून के तहत ऐसे प्राधिकरण के अधिकार क्षेत्र में तहत अधिसूचित योजना विकास क्षेत्र के भीतर रहते हैं, तो आप अपनी अकॉर्डिंग यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ क्या करना है कि वर्तमान पता और संपर्क ब्यौरा, जो ये मतलब कि जैसे परमानेंट अस्थाई पता, परमानेंट एड्रेस, कॉन्टैक्ट डिटेल्स, यह तो हो गया पत्राचार का माध्यम दोस्तों। अब आपको वर्तमान पता, ये दोनों सेम है तो यहाँ प्रेजेंट एड्रेस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, पहले यहाँ आपको पूरा भर लेना है, फिर इसके बाद यहाँ कर देना है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, चलिए हम यहाँ से ओके कर देते हैं। और यहाँ आपको क्या करना है कि पूरा आपको एड्रेस, अपना पिन कोड, मोबाइल संख्या, ईमेल, शहर का नाम, यह सब करके सेम एड्रेस पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ फैच कर लेगा। यदि मान लीजिए आप एड्रेस आपका कहीं और है, घर और कहीं है तो रहते हैं कहीं और, तो उसको आप अकॉर्डिंग भर लेंगे। सेम ही एड्रेस है तो यहाँ आप सेम पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको यहाँ देख सकते हैं दोस्तों कि आवास निर्माण स्थल का पता, जैसे कहाँ आप घर बनवाना चाहते हैं उसका आप मकान फ्लैट संख्या, इसको आपको पूरा भर लेना है। ठीक है, और इसके बाद यहाँ आपको क्या करना है कि भूमि दस्तावेज अपलोड करें। अपलोड पे क्लिक करेंगे, जो घर जमीन की खतौनी होगी उसको आपको अपलोड कर देना है। अब यहाँ क्या करना है, वर्तमान शहर कस्बे कस्बे में कितने वर्ष से रह रहे हैं, तो आप यहाँ सेलेक्ट करके आप अपना जितना ईयर से जहाँ आप हैं उसको आप सेलेक्ट करेंगे। वर्तमान घर का स्वामित्व, आप ऑनर खुद हैं या मालिक हैं या रेंट पे रहते हैं, न घर नहीं है, तो इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। आपको क्या करना है दोस्तों कि जितना आपके घर में मेंबर हैं सबका आधार कार्ड यहाँ आपको यहाँ पर एक्यूपेशन उनका क्या व्यवसाय है डालेंगे। इसके बाद यहाँ आधार नंबर फिल करेंगे उनका, उनका जेंडर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आवेदक के साथ संबंध, उनका क्या संबंध है। इसके बाद उनका जन्म तिथि इस कैलेंडर पर क्लिक करके लिखेंगे, उनका नाम यहाँ पर लिख देंगे। लिखने के बाद यहाँ जो ऐड मेंबर का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे, फिर दूसरा मेंबर ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको यहाँ क्या करना है दोस्तों, बैंक अकाउंट डिटेल्स, आपको यहाँ बैंक खाता संख्या डाल देना है। बैंक खाता संख्या की पुष्टि करें, मतलब फिर से दोबारा यहाँ इंटर करना है। आईएफएससी कोड जो आपके पासबुक पे मिल जाएगा। गेट बैंक डिटेल्स पे क्लिक कर लेंगे और वह ओके हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा। अब आपको यहाँ बैंक का नाम लिखना है दोस्तों, बैंक नेम लिखना है और शाखा का नाम लिखना है, ठीक है। यहाँ पर आपको लिख लेना है, वो ऑटोमेटिक आ जाएगा। जैसे आप गेट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक आ जाएगा। आपको यहाँ क्या करना है कि आप अपने किसी केंद्र राज्य प्रायोजित अमृत 2.0 S B M U 2.0 ये इसमें लाभ उठाया है, यदि हाँ उठाया है तो यस है और नहीं तो नो, और नो पे ही क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ कंसाइट को चेक करेंगे दोस्तों और फॉर्म को सुरक्षित पर करें पर आपको आ, क्लिक कर देना है। और इसके बाद जैसे ही आप फॉर्म सबमिट करते हैं आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, अप्रूव हो जाएगा। और इसके बाद जियो टैगिंग होगी, कुछ आला अधिकारी आएंगे चेक करने के लिए, आपका सब, सब कुछ सही पाया जाता है तो आपके बैंक अकाउंट में पैसे आ जाएंगे दोस्तों।
आई होप दोस्तों आपको video पसंद आया होगा। हमें आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि इतनी जानकारी मैंने दिया है अपने video में, तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हेल्पफुल नॉलेजेबल video आपके मोबाइल में विजिट करे। और अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों, और हमें मोटिवेशन देने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।